When does a bone fracture require surgery? Bone के एक फ्रैक्चर को ऑपरेशन की कब जरूरत पड़ती है? एक्चुअली अभी पहले देख लेते हैं कि फ्रैक्चर क्या चीज़ होती है। जब भी कोई बोन को कोई इंजरी होती है, जैसे एक्सीडेंट हो जाए, गिरने की वजह से उसके ऊपर ज़्यादा प्रेशर लग जाए, तो बोन के टुकड़े हो जाते हैं। एक टुकड़ा, दो टुकड़े, तीन टुकड़े, चार टुकड़े, कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर या फिर क्रश फ्रैक्चर भी हो सकता है। अभी किस बोन को प्लास्टर की ज़रूरत है और किसको ऑपरेशन की ज़रूरत है, ये डिसाइड करना बहुत ज़रूरी रहता है। जो फ्रैक्चर ज़्यादा डिस्प्लेस यानी मूवमेंट हुई नहीं है, जिसमें ज़्यादा एंगुलेशन हुआ नहीं है, जो एक लाइन में है और जिसमें प्लास्टर लगा सकते हैं, उसको हम लोग प्लास्टर लगा के ठीक कर सकते हैं। लेकिन जब भी बोन में फ्रैक्चर होता है और उससे दो, तीन या ज़्यादा टुकड़े हो जाते हैं, जिसको हम लोग कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर बोलते हैं, या फिर उसके बहुत सारे टुकड़े होते हैं और उसकी अलाइनमेंट बराबर नहीं होती है, इसका मतलब वो स्ट्रेट नहीं रहते, टेढ़े हो जाते हैं, एंगुलेशन हो जाता है, उसमें टेढ़ा हो जाता है, तब उसको ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है। और एक प्रकार का फ्रैक्चर रहता है जिसको हम लोग इंट्रा आर्टिकुलर फ्रैक्चर बोलते हैं। इंट्रा आर्टिकुलर फ्रैक्चर में जनरली हम लोग को ऑपरेशन करना पड़ता है, क्योंकि इंट्रा आर्टिकुलर फ्रैक्चर एक जॉइंट के अंदर होता है और जॉइंट के अंदर टुकड़े होने की वजह से जॉइंट का जो सरफेस है वो डिसरप्ट हो जाता है, टूट जाता है और उसकी वजह से जॉइंट खराब हो सकता है। इस प्रकार के फ्रैक्चर में हम लोग ऑपरेशन करके वो टुकड़े बराबर से जिगसॉ पजल की तरह एक दूसरे को चिपका के उसमें प्लेट, स्क्रू या नेल लगा देते हैं। और कई फ्रैक्चर्स है जिनको ऑपरेशन करना जरूरी रहता है, जैसे अगर हाथों में दो में से एक Bone Fracture हो जाए और जगह से हिल जाए तो उसको ऑपरेशन करना पड़ता है, क्योंकि उसका प्लास्टर में रिडक्शन करना इम्पॉसिबल होता है। कभी-कभी पॉलीट्रॉमा के पेशेंट रहते हैं, जैसे एक नहीं तीन चार बोन टूट जाते हैं एक्सीडेंट में, तभी हम लोग कुछ भी हो कैसा भी हो हम लोग ऑपरेशन करके उसको फिक्स कर देते हैं, क्योंकि ये पेशेंट को सबसे जल्दी चलाना बहुत ज़रूरी रहता है। तो बेसिकली ऑपरेशन की ज़रूरत जिन फ्रैक्चर को लगती है वो है, एक तो कॉम्प्लेक्स फ्रैक्चर जिसमें बहुत सारे टुकड़े हो, एक वो फ्रैक्चर जिसमें एंगुलेशन बहुत ज़्यादा हो, एक वो फ्रैक्चर जिसमें कि जॉइंट में फ्रैक्चर हुआ हो और जॉइंट डिसरप्शन हो गया, और पॉलीट्रॉमा पेशेंट यानी बहुत सारे फ्रैक्चर हो गए हो। ये चार केस में हमें ऑपरेशन करना पड़ता है और उसको प्लेट या स्क्रू लगा के फिक्स करना पड़ता है। इसका सबसे ज़्यादा एडवांटेज ये रहता है कि ऑपरेशन करने के बाद पेशेंट को प्लास्टर नहीं लगता है, पेशेंट जॉइंट की मूवमेंट जल्दी कर सकता है, वो जनरली जल्दी चल सकता है, एक जगह पे नहीं बैठने की वजह से उसकी जो टोटल रिकवरी रहती है वो अच्छी हो जाती है। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।